हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त देवसागर और आप देख रहे हैं अपना खुद का मनपसंद चैनल EK NAYEE ROSHNI। दोस्तों, EDM SMART PAY में जो इनकम है वो अब इंक्रीज़ कर दी गई है। अब आपको यहाँ पर सेल्फ अर्निंग सात रुपये की जगह बीस रुपये से लेकर तीस रुपये पर डे कर दी गई है। आप यहाँ, अब आप यहाँ से बीस रुपये से लेकर तीस रुपये तक की सेल्फ अर्निंग कर सकते हैं। और अगर आप इसमें वर्क करना चाहते हैं और आपकी आईडी सस्पेंड हो चुकी है तो घबराइए मत, अब आपकी जो आईडी है वो एक्टिव करवा सकते हैं। अब आप अपने अपलाइन से संपर्क कीजिए, जो भी आपके डायरेक्ट स्पॉन्सर हैं या उनसे भी ऊपर के अपलाइन हैं। अगर डायरेक्ट स्पॉन्सर से आपका संपर्क नहीं हो पा रहा है तो उनसे भी अपलाइन जो हैं, उनके अपलाइन हैं, उनसे संपर्क कीजिए और अपनी आईडी को एक्टिवेट करवाइए। आपके अपलाइन या आपका कोई भी इशू है किसी भी तरीके का, आप यहां पर अपनी कंप्लेंट को दर्ज करा सकते हैं और कंपनी आपका 24 आवर्स से लेकर 48 आवर्स तक में आपकी जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कंप्लेंट डालने के लिए तीन लाइन पर क्लिक करना है। इस तीन लाइन पर क्लिक करने के बाद सबसे नीचे का जो ऑप्शन है जो पहले भी दिया गया था सपोर्ट टिकट, अब इसको चालू कर दिया गया है। अब आप यहाँ पर क्लिक कीजिए तो नीचे क्रिएट टिकट आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है क्योंकि हमें यहाँ पर एक नया टिकट नंबर जनरेट करना है, अपनी कंप्लेंट को दर्ज कराना है, इसलिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपके अपलाइन आपकी आईडी को किस तरीके से एक्टिवेट करेंगे उसके लिए यहाँ पर चाहे तो वो आपका मोबाइल नंबर डालें या अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है चूज़ your issue, तो यहाँ पर कोशिश करें आप जो जिसकी आईडी को एक्टिवेट करा रहे हैं उन्हीं का नंबर डालें, ताकि कंपनी उनसे अगर कोई प्रॉब्लम है तो डायरेक्ट उनसे संपर्क करके उनकी आईडी को एक्टिवेट करने की कोशिश करे। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल मैंने यहाँ पर अपना नंबर डाल दिया है। और इसके बाद यहाँ पर आपको कंप्लेंट चूज़ करनी है, किस तरीके की आपकी कंप्लेंट है। अगर आपकी अकाउंट इन्फॉर्मेशन करेक्शन के लिए कंप्लेंट है तो आप यहाँ पर पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। डेली टास्क से रिलेटेड कंप्लेंट है तो दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अर्निंग रिलेटेड कोई भी आपको सपोर्ट चाहिए कंपनी से तो वो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। पे आउट रिलेटेड सपोर्ट चाहिए आपको तो आप इस पर अपना चौथे नंबर पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पहले नंबर पर क्लिक कर लेता हूँ और इसके बाद नीचे की साइड में आते हैं। अगर आपके पास कोई स्क्रीनशॉट देना चाहते हैं आप कंपनी को तो आप यहाँ से चूज़ फाइल पर क्लिक करके उसको अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद आपको सब्जेक्ट में कोई भी टाइटल दे देना जिस भी रिलेटेड आपका जो इशू है। तो मेरा यहाँ पर आईडी सस्पेंड हो चुकी है तो मैं यहाँ पर आईडी सस्पेंड का सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। इसके बाद your message में आपको अपनी कंप्लेंट दर्ज करनी है जिससे भी रिलेटेड आपकी कंप्लेंट है। तो मैं यहाँ पर मेरी आईडी सस्पेंड हो चुकी है इसलिए मैं अपनी आईडी को एक्टिवेट कराना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आपको जिस कैंडिडेट की जो आईडी है वो एक्टिव करानी है उसकी यहाँ पर डिटेल डालनी है। डिटेल में आप उसका पूरा नाम लिखें जिस नाम से उसने अपनी यहाँ पर अकाउंट क्रिएट किया है, उसका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो जिस मोबाइल से उन्होंने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया है, जीमेल और अपना रेफ़र कोड अगर उनको याद है तो, ठीक है। ये चारों चीज़ आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद नीचे हाँ यहाँ पर चौथे नंबर पर भी लिख देंगे प्लीज़ माई आईडी एक्टिवेट। यहाँ पर चाहे तो आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लीज़ माई आईडी एक्टिव, तो यहाँ पर मैंने ये लिख दिया है और ये मेरी अपने मतलब डाउनलाइन की आईडी है तो इसलिए मैं यहाँ पर डाउनलाइन भी लिख दूंगा, प्लीज़ माई डाउनलाइन आईडी एक्टिवेट। तो यहाँ पर मैंने ये टाइप कर दिया है और अपनी आईडी को, और यहाँ पर जो क्रिएट टिकट नंबर है इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपका जो कंप्लेंट है वो कंपनी के पास दर्ज हो चुका है, पहुँच चुका है। इसको आप चेक भी कर सकते हैं। ऊपर से फिर से तीन लाइन पर क्लिक करना है आपको और नीचे की साइड फिर से आएंगे और सपोर्ट टिकट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद माई टिकट नंबर, जो आपने यहाँ पर अभी कंप्लेंट दर्ज कराई है उसका टिकट नंबर आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैं ऑलरेडी यहाँ पर कंप्लेंट दर्ज कर चुका हूँ। तो ये अभी जो मैंने कंप्लेंट दर्ज की है तो वो भी यहाँ पर आ चुकी है और इस तरीके से आप अपनी यहाँ पर कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं। 24 आवर्स से लेकर 48 आवर्स तक, यानी कि एक दिन से लेकर दो दिन में के अंदर अंदर आपकी कंप्लेंट को कंपनी सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको बेहद ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, शेयर ज़रूर करें ताकि आपकी डाउनलाइन जो अब इनएक्टिव हो चुकी है, जिनकी आईडी सस्पेंड हो चुकी है, वो अपनी आईडी को एक्टिवेट करा सकें। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।